Hello welcome to study classes. तो जैसा कि आप लोग जानते हैं, आप लोगों का एग्जाम शुरू होने वाला है, सत्रह तारीख को साइंस का एग्जाम है। सो हम लोग यहाँ पे आज साइंस का एक टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं, क्योंकि कल जो मैंने वीडियो अपलोड किया था, आप लोगों ने काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ने कमेंट किया था कि दीदी साइंस के ऊपर वीडियो अपलोड कीजिए। तो आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं विद्युत मोटर का। झारखंड बोर्ड का भी अगर अपडेट दिया जाए तो दो तीन महीना में आप लोगों का भी परीक्षा होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोगों को सरल विद्युत मोटर दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में काफ़ी बार पूछा जाता है, छः मार्क्स के लिए, चार मार्क्स के लिए, ठीक है। किसी किसी बोर्ड में छः मार्क्स के लिए, किसी किसी बोर्ड में चार मार्क्स के लिए। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कभी कभार संरचना पूछ लिया जाता है, सिद्धांत पूछ लिया जाता है और साथ ही साथ कार्यविधि भी आप लोगों को लिखना होता है फुल मार्क्स लाने के लिए। तो आज हम लोग तीनों की बात करेंगे। सिद्धांत, सबसे पहले सिद्धांत की बात करेंगे, संरचना की बात करेंगे एंड then हम लोग उसकी कार्यविधि की बात करेंगे, ठीक है। तीनों की बात करेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखना, बेनिफिट लगे तो लाइक करना एंड अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि आप लोगों का जो परीक्षा होने वाला है सत्रह तारीख से, उस सभी पेपर, जितने भी एग्जाम पेपर्स आप लोगों के हैं, आंसर की भी आप लोगों को इसी चैनल में देखने को मिल जाएगा। आंसर की यानी कि क्वेश्चन का सॉल्यूशन, जो कि आप लोगों का फाइनल पेपर होने वाला है इस एग्जाम दो हज़ार इक्कीस का, उसका क्वेश्चन पेपर का सॉल्यूशन भी देखने को मिल जाएगा, तो सब्सक्राइब कर देना। अब चलो आगे बढ़ते हैं, सरल विद्युत मोटर। तो सबसे पहले जैसे कि आप लोगों को यहाँ पे संरचना दिख रहा है, ये जो संरचना है ये एकदम दिमाग में बैठा लो कि किस तरह से मैंने इस चित्र को बनाया है। अगर आप एग्जामिनर के सामने इस चित्र के साथ प्रेजेंट करते हो आंसर को, किसी भी साइंस में, जैसे कि उत्सर्जन तंत्र हो गया है ना, उत्सर्जन तंत्र जो कि बायोलॉजी का है, उसको अगर चित्र बना के आप लोग समझाते हो तो एग्जामिनर के माइंड में बहुत अच्छा इफेक्ट पड़ता है कि भाई इस स्टूडेंट को काफ़ी अच्छे से पता है, ठीक है। तो इस चित्र को जो है माइंड में बैठा लो कि किस प्रकार से मैंने इस चित्र को बनाया हुआ है। बहुत ईजी है, ज़्यादा दिक्कत वाली बात है ही नहीं, एकदम बिल्कुल माइंड में बैठा सकते हो, ठीक है। तो ये सरल विद्युत मोटर का संरचना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने नोट्स भी अवेलेबल करवा दिए हैं। सबसे पहले हम लोग संरचना देखेंगे, तो फिर सिद्धांत देखेंगे, फिर देखेंगे कार्यविधि। लास्ट तक देखना, लास्ट में मैं आप लोगों के लिए एक इम्पॉर्टेंट बात बताने वाली हूँ, तो वो मिस आउट ना करना। पहले अगर हम लोग इस संरचना की बात कर ले, पहले संरचना की बात कर लेते हैं या फिर सिद्धांत में समझाती हूँ कि विद्युत सरल मोटर करता क्या है, मतलब सरल विद्युत मोटर की ये संरचना है। तो अगर आप लोगों से पूछ लिया जाए एक दो मार्क्स के लिए कि विद्युत मोटर करता क्या है, तो उसका सिद्धांत क्या है, तो आप लोग बता सकते हो कि विद्युत मोटर जो है एक ऐसी युक्ति है, युक्ति मतलब मशीन, ठीक है। हिंदी में मशीन को ऐसे तो साइंस की भाषा में युक्ति कहा जाता है। तो विद्युत मोटर एक ऐसी युक्ति है जो विद्युत को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करती है। क्या करती है? विद्युत को, ये जो विद्युत मोटर है विद्युत को यांत्रिक ऊर्जा में चेंज करती है, ठीक है, परिवर्तित करती है। अब अगर संरचना की बात की जाए, ठीक है, यहाँ पे मेरे पास नोट्स है, यहाँ पे मेरे पास संरचना के नोट्स है। आप लोग इसको क्या करो, आप लोग वीडियो को पॉज करो, स्क्रीनशॉट ले लो या फिर साथ साथ नोट कर लो। मैंने यहाँ पे देखो किस तरह से लिखा है, एक एक चीज को नोटिस करो। सिद्धांत, सिद्धांत मैंने लिखा है, फिर योजक यानी डैश दिया है, संरचना लिखा है, फिर इसको डैश दिया है। अगर इस तरीके से प्रेजेंट करते हो, विद्युत मोटर ज़्यादातर लघु उत्तरीय प्रश्न में आता है चार छः मार्क्स के लिए, तो अगर इस तरीके से आप आंसर को प्रेजेंट करते हो इस तरीके से नोट के साथ, बिल्कुल कार्यविधि देखो इस तरीके से नोट करके अगर आप प्रेजेंट करते हो ना, तो आप लोगों को एकदम मैं गारंटी के साथ कहती हूँ बिल्कुल अच्छा नंबर दिया जाएगा, फुल मार्क्स में आप लोग इसको निकाल सकते हो, ठीक है। तो अगर हम लोग बात करें इसकी संरचना की, पहले मैं समझा लेती हूँ फिर एक बार नोट्स की तरफ चलेंगे। तो विद्युत मोटर बनाने के लिए संरचना में आप लोग क्या लिख सकते हो, पहले संरचना समझ लेते हैं। तो एक विद्युत मोटर बनाने के लिए एक शक्तिशाली नाल चुंबक की जरूरत होती है। ये जो आप लोगों को चुंबक की तरह दिख रहा है ना, बेलन के आकार का, ये नाल चुंबक है, ठीक है। एक नाल चुंबक लिया जाता है जिसके ध्रुव के बीच एक आयतकार तार की कुंडली ए बी सी डी को रखा जाता है। ये जो आयतकार तार की कुंडली दिख रही है ए बी सी डी, ये आयतकार है, ठीक है, आयत के आकार का है। और क्या है, एक तार की कुंडली है। कुंडली के दो स्वतंत्र सिरे विभक्त वलय। अब देखो क्या होता है, ये वलय है, ठीक है, ये वलय है, ये वाला जो हिस्सा है ना बेलन की तरह इधर इधर, ठीक है, इधर जो ये नाल चुंबक के नीचे से होके गुजरी है, इसको वलय कहते हैं। क्या कहते हैं, विभक्त वलय। तो ये वाला जो साइड का वलय है, विभक्त वलय है, इसको वाई कहेंगे, इस वलय को एक्स कहेंगे। तो आप लोग चित्र बनाने के साथ साथ इंडिकेट भी करो कि कौन सा स्विच है, कौन सा विद्युत परिपथ है, कौन सा तार की कुंडली है, कौन सा विभक्त वलय है, कौन सा कार्बन ब्रूश है, ठीक है। तो क्या होता है, एक इस संरचना को बनाने के पीछे सबसे बड़ा जो सबसे बड़ा जो इम्पोर्टेंट चीज होता है वो नाल चुंबक होता है। बेलन के आकार का दिख रहा है ना, ये आप लोगों को, ये होता है नाल चुंबक, ठीक है। फिर ए बी सी डी एक तार की कुंडली होती है, ये क्या है, तार की कुंडली है। कुंडली के दो स्वतंत्र सिरे, कुंडली के दो स्वतंत्र सिरे विभक्त वलय एक्स एक्स और वाई के साथ जुड़ी हुई होती है। दो कार्बन ब्रूश आप लोगों को दिख रहा होगा, का, ये कार्बन ब्रूश है, ठीक है, मैंने यहाँ पे ब्रूश लिखा हुआ है, आप लोग ब्रूश लिख सकते हो। तो दो कार्बन ब्रूश पी तथा क्यू, पी तथा क्यू विभक्त वलय एक्स तथा वाई के साथ जुड़ा हुआ होता है, यानी संपर्क में होता है। कुंडली में विद्युत धारा की सप्लाई के लिए दोनों कार्बन ब्रूश, मतलब विद्युत जो परिपथ होगा, विद्युत परिपथ जो होगा, तो कार्बन ब्रूश में इसमें जो है एक, एक सिरा जो है सप्लाई के लिए कार्बन ब्रूश विद्युत परिपथ से जुड़े होते हैं। ये जो विद्युत परिपथ दिख, ये सॉरी, ये जो विद्युत परिपथ आप लोगों को दिख रहा है, ये विद्युत परिपथ जो दिख रहा है वो कार्बन ब्रूश से जुड़े हुए हैं, पी से जुड़ा हुआ है, क्यू से जुड़ा है। और पी और क्यू किससे जुड़ा हुआ है, वलय एक्स से जुड़ा हुआ है। पी जो है कार्बन ब्रूश, पी जो है वो वलय विभक्त वलय एक्स से जुड़ा हुआ है, क्यू जो है वो वाई से जुड़ा हुआ है। ये विद्युत परिपथ है, ये स्विच है, ठीक है। तो ये हो गया एक संरचना, ये हो, हो गया एक बेसिक सा संरचना सरल विद्युत मोटर। इसका चित्र आप लोग दिमाग में बैठा लो, ठीक है। अब बात करते हैं कार्यविधि की, ठीक है। यहाँ पे कार्य देखो, यहाँ पे मैंने संरचना सिद्धांत लिखा हुआ है, एक स्क्रीनशॉट मार लो फटाक से, नहीं तो काम कर लो, नोट बना लो। नोट बना के रखोगे तो बहुत अच्छी बात है, आप लोगों को फ्यूचर में भी काम देगी। किसी भी चीज को ना लिखना बहुत जरूरी होता है आज के टाइम पे। तो सिद्धांत, विद्युत मोटर एक ऐसी युक्ति है जो विद्युत को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करती है, ठीक है, परिवर्तित करती है। संरचना देखो, मैं यहाँ पे इसको बोर्ड में भी समझा सकती हूँ, ठीक है, बोर्ड में, लेकिन आप लोगों को क्या होता है, मैं समझा तो देती, समझ में भी आ जाता है, लेकिन दो दिन बाद आप लोग उस चीज़ को भूल जाते हैं। तो मैंने एक सोचा कि वीडियो बना ही रही हूँ, जब आप लोगों को समझा भी दूँ और साथ साथ में नोट भी अवेलेबल करवा दूँ। लास्ट में मैं एक बात बताने वाली हूँ इस नोट से संबंधित, वो सुनते जाना। तो यह मोटर बनाने के लिए एक शक्तिशाली नाल चुंबक लिया जाता है, संरचना बता रही हूँ मैं, जिसके ध्रुव के बीच एक आयताकार की कुंडली ए बी सी डी को रखा जाता है। कुंडली के दो स्वतंत्र शिरा विभक्त वलय एक्स तथा वाई से जुड़े होते हैं, जैसा कि मैंने अभी आप लोगों को समझाया, ठीक है। अब चलो आगे बढ़ते हैं। अब है, एक मिनट मुझे करने दो जूम। फिर क्या होता है कि विभक्त वलय के अंदर एक लोहे की छड़ धुरी डाला जाता है। दो कार्बन ब्रुश पी तथा क्यू विभक्त वलय एक्स तथा वाई के संपर्क में होते हैं। कुंडली में विद्युत धारा की सप्लाई के लिए दोनों कार्बन ब्रुश विद्युत परिपथ से जुड़े होते हैं। ये अगर आप लोगों को पता है तो भी अच्छी बात है, लेकिन इस वीडियो से आप लोगों को नोट्स मिल जाएंगे, इसकी गारंटी मैं देती हूँ। अब कार्यविधि पर चलते हैं। कार्यविधि थोड़ा सा पढ़ लेती हूँ फिर मैं समझाऊंगी, ठीक है, कि विद्युत मोटर काम कैसे करता है। तो परिपथ में जब स्विच ऑन किया जाता है, मैंने जैसा कि आप लोगों को विद्युत परिपथ दिखाया और स्विच की जगह भी दिखाई, तो परिपथ में जब स्विच ऑन किया जाता है तो विद्युत धारा परिपथ से होकर कार्बन ब्रूश पी तथा आगे विभक्त वलय एक्स से होकर एक्स से होकर आयताकार तार की कुंडली A B A B C D से होते हुए विभक्त वलय वाई तथा कार्बन ब्रुश क्यू से होकर गुजरती है, ठीक है। अब मैं समझाऊंगी यहाँ पे, देखो संरचना आ गई। देखो अब क्या होता है, जब स्विच को ऑन किया जाता है तो विद्युत परिपथ सबसे पहले कहाँ जाती है, सबसे पहले कार्बन ब्रुश पी में जाती है। ये जो विद्युत परिपथ है ये किससे जुड़ी हुई है, कार्बन ब्रुशों से जुड़ी हुई है, तो कार्बन ब्रुश पी से जाती है, पी में जाती है। फिर कार्बन ब्रुश पी, पी जो है कार्बन ब्रुश पी विभक्त वलय एक्स के साथ जुड़ा हुआ है। ये जो तुम लोगों को दिख रहा है ये विभक्त वलय है, विभक्त वलय का वलय में जाता है, पी से होके ये एक्स में जाता है, ये जो है ये एक्स है, ठीक है, ये एक्स है, पी से होके एक्स में जाता है। फिर ये कहाँ पे पहुँचा, ये स्वतंत्र सिरा कहाँ से जुड़ा हुआ है, ये जो है तार की कुंडली। फिर ये विद्युत जो है ये ए से होके बी से होके सी से होके डी से होके फिर जाता है कहाँ, ये किसके साथ जुड़ा हुआ है, ये परिपथ, ये परिपथ विभक्त वलय वाई से जुड़ा है, फिर ये वाई में जाती है, फिर वाई किसके साथ जुड़ा हुआ है, कार्बन ब्रूस क्यू से जुड़ा है, फिर क्यू तक जाती है, ठीक है। इतना दूर मैंने पढ़ के समझाया, फिर आगे बढ़ते हैं। जब कुंडली से होकर विद्युत धारा प्रभावित होती है, ठीक है, जब कुंडली से होकर विद्युत धारा यानी ए बी सी डी जिसको कहते हैं हम लोग, जब कुंडली से होकर विद्युत धारा प्रभावित होती है तो कुंडली का पार्श्व ए बी तथा सी डी चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करता है, ठीक है। चुंबकीय क्षेत्र प्रेरण के बारे में आप लोगों ने पढ़ा होगा। नाल चुंबक का चुंबकीय क्षेत्र तथा कुंडली के पार्श्व चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र एक दूसरे को काटती है। नाल चुंबक फलस्वरूप कुंडली के दोनों पार्श्वों पर बल लगती है, ठीक है, कुंडली के दोनों पार्श्वों पर बल लगती है, समझाती हूँ मैं। पार्श्व ए बी तथा सी डी पर बल लगने की दिशा ज्ञात करने के लिए फ्लेमिंग का वाम हस्त नियम का उपयोग किया जाता है। देखो अब क्या, कहाँ तक मैंने समझाया था कि परिपथ जो है ये तार की कुंडली से होकर गुजरती है, पहले ए बी सी डी, फिर विभक्त वलय वाई, फिर क्यू से लेके। तो जब ये यहाँ पे विद्युत इस परिपथ या फिर तार की कुंडली से होकर गुजरती है तो जो पार्श्व है ए बी और सी डी, इसमें क्या होता है, एक प्रकार का आ, क्या क्या कहा मैंने, यहाँ पे चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है, ठीक है। चुंबकीय क्षेत्र एक दूसरे को काटती है, ठीक है। चुंबकीय क्षेत्र एक दूसरे को क्या करती है, काटती है। चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है, चुंबकीय क्षेत्र प्रेरण के बारे में आप लोगों ने पढ़ा होगा, तो इस प्रकार से चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है। अब चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होने के कारण इस पार्श्व में भी चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हुआ, इस पार्श्व में भी चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हुआ, तो ये दोनों चुंबकीय क्षेत्र आपस में काटती है, ठीक है, आपस में काटती है। हो गया। सी डी पर बल लगने की दिशा ज्ञात करने, अब ए बी पार्श्व ए बी तथा सी डी पर बल लगने की दिशा ज्ञात करने के लिए फ्लेमिंग के वाम हस्त नियम का उपयोग करते हैं। वाम हस्त नियम का उपयोग करने पर पाते हैं कि पार्श्व ए बी पर बल नीचे की दिशा में तथा सी डी पर ऊपर की दिशा में लगता है, अतः कुंडली का वामावर्त एंटी क्लॉकवाइज घूमने लगता है, फलस्वरूप कुंडली से लगी ध्रुव भी घूमने लगती है। अब क्या होता है, जब ये परिपथ परिपथ कुंडली से होकर गुजरती है, सॉरी विद्युत जो है इस कुंडली से होकर गुजरती है, तो पार्श्व ए बी और सी डी में एक विद्युत क्षेत्र उत्पन्न होने लगता है और ये विद्युत क्षेत्र एक दूसरे को काटती है। अब एक दूसरे को काटने के कारण इन दोनों पे बल लगता है, ए बी पे भी बल लगता है, सी डी पे भी बल लगता है, और इस बल की दिशा को ज्ञात करने के लिए फ्लेमिंग के वाम हस्त नियम का उपयोग किया जाता है। ये तो हमें पता है। बल लगने की दिशा को ज्ञात करने के लिए हम किसका उपयोग करते हैं? फ्लेमिंग के वाम हस्त नियम का जो नियम है उसको उपयोग करते हैं। फिर वाम हस्त नियम का उपयोग करने पर पाते हैं कि वाम हस्त नियम का जब उपयोग होता है तब पाते हैं कि ए बी पर ए बी पर बल कहाँ लग रहा है? बल नीचे की दिशा में लग रहा है और सी डी पर बल कहाँ लग रहा है? ऊपर की दिशा में लग रहा है। अब ऊपर की दिशा में लग रहा है, ये नीचे की दिशा में लग रहा है। तो जब ये जो कुंडली है आप लोग देख पा रहे हैं ए बी सी डी एक प्लेट की तरह ये कुंडली अगर सी डी ऊपर की दिशा में लगाएगा और ए बी नीचे की दिशा में लगाएगा तो ये एंटी क्लॉकवाइज यानी वामावत घूमने लगती है। किस प्रकार से घूमने लगती है? वामावत एंटी क्लॉकवाइज। अब क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज आप लोगों को पता होना चाहिए। क्लॉकवाइज किसको कहते हैं? जब ये इस प्रकार से घूमती है, ठीक है, इस प्रकार से घूमती है तब इसको क्लॉकवाइज कहते हैं। और एंटी क्लॉकवाइज जब ये इस प्रकार से घूमती है तब इसको एंटी क्लॉकवाइज कहते हैं। मतलब घड़ी की दिशा में अगर घूमी तो वो क्लॉकवाइज, घड़ी तो इस प्रकार से घूमती है क्लॉकवाइज, एंटी क्लॉकवाइज घड़ी के विपरीत दिशा में घूमती है, ठीक है। तो क्या होता है, जब बल लगता है तो फ्लेमिंग के वाम हस्त नियम का उपयोग हम करते हैं और ए बी को पाते हैं कि पार्श्व ए बी में नीचे की ओर तरफ बल लग बल लग रहा है और सी डी में ऊपर की तरफ बल लग रहा है। तो ये एंटी क्लॉकवाइज यानी वाम हस्त नियम का मतलब वामा वृत्त से ये घूमने लगता है, ठीक है। फलस्वरूप कुंडली से लगे धुरी भी घूमने लगती है। कुंडली से लगे धुरी, ये जो धुरी है ना, ये ये जो धुरी है इस कुंडली का, ये धुरी है, ये भी क्या होता है, घूमने लगता है। तो अर्ध चक्रण के बाद यानी आधा चक्कर लगाने के बाद अब इसका स्थान चेंज होगा। अगर ये प्लेट, मान लो प्लेट है, प्लेट घूम जाएगा, मान लो ये प्लेट है, प्लेट इस तरीके से घूम जाएगा तो स्थिति अपना जो पार्श्व है, ये पार्श्व जो है अपना स्थिति चेंज करेगी कि नहीं। तो ए बी के स्थान पर सी डी, ये प्लेट घूम गई तो ए बी के स्थान पर ये सी डी आ जाएगा और सी डी के स्थान पर कौन आ जाएगा, ए बी आ जाएगा। तो अर्धचक्रण के बाद यानी आधा चक्रण के बाद ए बी के साथ जुड़े हुए विभक्त वलय एक्स, ए बी के साथ जुड़े हुए विभक्त वलय एक्स का संपर्क कार्बन ब्रूस किससे हो जाता है, अब क्यू से होने लगता है, क्योंकि इसका स्थान तो चेंज हो गया ए बी का और विभक्त वलय का स्थान तो चेंज हो गया है भाई, ए बी का और एक्स का स्थान तो चेंज हो गया है। अब वो जो है वो कार्बन ब्रूस क्यू के साथ संपर्क बनाएगा और सी डी और वाई विभक्त वलय भी उसका चेंज मतलब उसका स्थान चेंज हो गया तो वो कार्बन ब्रूस पी के साथ संपर्क बनाएगा, ठीक है, समझ गए। फलस्वरूप वलय वाई का संपर्क पी से होता है। फलस्वरूप विद्युत धारा की दिशा कुंडली में डी सी बी ए, अब क्या होती है, डी सी बी ए। अब यहाँ पे तो इसका स्थान चेंज हो गया, ए बी के जगह यहाँ पे डी आ गया और यहाँ पे सी आ गया, तो अब क्या होता है डी, अब यहाँ पे डी सी बी ए हो जाता है, ठीक है। अब पार्श्व डी सी पर डीसी पर डीसी पर नीचे की ओर बल लगता है और ए बी की ऊपर की ओर बल लगता है। यहाँ पे स्थान चेंज हो गया था, तो यहाँ पे ए बी होगा तो ए बी की ओर ऊपर की ओर बल लगता है। फिर कुंडली अपना पूर्ण चक्रण पूरा करती है, आधा जो घूमा था फिर वो पूर्ण चक्रण पूरा करती है, तो जो जहाँ था वहीं पे स्थान पे आ गया। इस प्रकार जब तक कुंडली से होकर विद्युत धारा प्रभावित होती है तब तक कुंडली एंटी क्लॉकवाइज फिर एंटी क्लॉकवाइज घूमते रहती है। एक बार आधा चक्रण पूरा की, फिर और एक बार चक्रण पूरा की तो पूरा चक्रण हो गया। और इसी जुड़ा हुआ जुड़ा हुआ धुरी भी घूर्णन करता है, ये जो धुरी है ये भी घूर्णन करती है। और इस प्रकार विद्युत मोटर विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में चेंज करती है। ठीक है, अब मैं यहाँ पे थोड़ा कार्यविधि पढ़ के समझाऊंगी। परिपथ परिपथ में जब स्विच ऑन किया जाता है तो विद्युत धारा परिपथ से होकर कार्बन ब्रूस पी तथा आगे विभक्त वलय एक्स से होकर एक्स से होकर आयताकार तार की कुंडली ए बी सी डी से होते हुए विभक्त वलय वाई तथा कार्बन। आप लोग चित्र को बना लो फिर इसको पढ़ो तो समझ में आ जाएगा। ठीक है, इसको समझना थोड़ा सा डिफिकल्ट है, लेकिन जिस तरीके से मैंने नोट बनाया आप लोगों के सामने, I hope आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं होगी, बिल्कुल दिक्कत नहीं होगी। चित्र को सामने रखो, बना लो एंड इसको आप लोग पढ़ो एक दो बार तो बिल्कुल दिमाग में आ जाएगा। जब कुंडली से होकर विद्युत धारा प्रभावित होती है तो कुंडली का पार्श्व ए बी तथा सी डी चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है, जैसा कि मैंने समझाया। नाल चुंबक का चुंबकीय क्षेत्र तथा कुंडली के पार्श्व चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र एक दूसरे को काटती है, ये चीज भी समझाया। फलस्वरूप कुंडली के दोनों पार्श्वों पर बल लगती है। अब बल किस तरह लगती है? ए बी तथा सी डी पर बल लगने की दिशा ज्ञात करने के लिए फ्लेमिंग का वाम हस्त नियम का उपयोग करते हैं। ये बात आप लोगों को यहाँ से समझ में आ गई। अब वाम हस्त का नियम जब हम लोग उपयोग करते हैं तो पाते हैं कि पार्श्व ए बी पर बल नीचे की ओर लग रहा है। ये चीज ध्यान रखना, कंफ्यूज मत होना कि ए बी पार्श्व ए बी पर नीचे की ओर बल लगेगा और सी डी पर ऊपर की ओर बल लगेगा। अतः कुंडली का दिशा वामावर्त यानी एंटी क्लॉकवाइज घूमने लगता है। फलस्वरूप कुंडली से लगी धुरी भी घूमने लगती है। अर्धचक्रण के बाद पार्श्व ए बी सी डी के स्थान पर तथा सी डी ए बी के स्थान पर आ जाता है। फिर क्या होता है समझो, अर्धचक्रण के बाद ए बी के साथ जुड़े हुए विभक्त वलय एक्स का संपर्क अब कार्बन ब्रूस क्यू से होता है। ठीक है, पहले उसका संपर्क किससे था? पी से था, लेकिन पहले तो वो जो कुंडली है उसका तो चेंज हो गया, उसका स्थान चेंज हो गया क्योंकि वो अर्धचक्रण लगा लिया। तो अब उसका अर्धचक्रण लगाने के कारण उसका संपर्क पी से टूट के क्यू से होने लगा और सी डी के साथ जुड़े हुए विभक्त वलय वाई का संपर्क अब पी से होने लगा। क्यू से पहले होता था, अब पी से होने लगा। फलस्वरूप विद्युत धारा की दिशा कुंडली में डी सी बी है, अब उल्टे तरफ से होगी, डी सी बी की ओर होती है। तो ये जो प्रक्रिया है कि एक बार ए बी सी डी परिपथ ए बी सी डी से होती है, फिर डी सी बी ए से होती है। तो ये जो है बार बार होती है, ठीक है, ये जो कार्यविधि है बार बार होती है। अब पार्श्व डी सी पर नीचे की ओर तथा ए बी पर ऊपर की ओर बल लगेगा और कुंडली अपना पूर्ण चक्रण पूरा कर लेती है, ठीक है। इस प्रकार जब तक कुंडली से होकर विद्युत धारा प्रभावित होती रहेगी तब तक कुंडली एंटी क्लॉकवाइज घूमती रहेगी। इससे जुड़ा हुआ धुरी भी घूर्णन करता रहेगा। तो ये चीज बार बार होगा तो फिर वो एक बार अर्ध चक्रण लगाएगा, फिर और बार चक्कर लगाएगा तो पूर्ण चक्रण हो जाएगा, है ना। इस तरीके से घूमते रहेगी। इस प्रकार विद्युत मोटर विद्युत ऊर्जा यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित कर अपना कार्य करता है। तो इस तरीके से हो गया कार्यविधि। अब आप लोग एक काम करो, जाओ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ठीक है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाओ या फिर कमेंट बॉक्स में जाओ, डिस्क्रिप्शन में ही ज़्यादा जाओ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाओ, टेलीग्राम का लिंक मिलेगा या फिर नोट्स का लिंक मिलेगा, उस लिंक को टच करो। टेलीग्राम के लिंक में आप लोगों को मैं यहाँ पे फ़ोटो खींच के नोट जो है हूबहू आप लोगों को अवेलेबल करवा दूंगी। साथ ही साथ यहाँ पे जो मैंने संरचना बनाया था आप लोगों के लिए समझाने के लिए, उसको भी अवेलेबल करवा दूंगी। तो नोट्स और संरचना आप लोगों को मिल जाएगा। आप लोगों को नोट बनाने की भी जरूरत नहीं है, नोट बनाते हो तो बहुत अच्छी बात है, लिख लिख के प्रैक्टिस करो, एक एक चीज ध्यान में रखना, कहीं भी इधर से उधर भले ही लिख दिया आप लोगों ने यहाँ पे एक्स की, यहाँ पे आप लोगों ने पी को क्यू लिख दिया, क्यू को पी लिख दिया और कार्यविधि में जैसा मैंने लिखा वैसा लिख दिया तो बिल्कुल ही गलत हो जाएगा, ठीक है। तो एक एक चीज को ध्यान रखो, एक एक चीज को लिखते जाओ, बार बार प्रैक्टिस करो, तभी प्रैक्टिस से ही इंसान परफेक्ट होता है ना। तो प्रैक्टिस करो इस चीज़ की। तो आप लोग टेलीग्राम के लिंक में जाओ, वहाँ पे आप लोगों को नोट्स दिया जाएगा, अवेलेबल करवा दूंगी मैं, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक कर देना, कुछ भी प्रॉब्लम होता है समझने में तो जो पुराने वीडियो है, मैंने इसके ऊपर पुराना और एक दो वीडियो बना के रखा है, उसको भी मैं अवेलेबल करवा दूंगी, तो इससे समझने में कोई दिक्कत नहीं होगी। तो कुछ भी दिक्कत होता है यार तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो, किसी भी दूसरे टॉपिक पे बात करनी है तो, तो भी कर सकते हो। तो बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ।